हाय, मैंने अभी ब्लॉग स्टार्ट करी हूँ, लेकिन अभी जस्ट मैं सवाल नोट डाउन की हूँ जो QNA ब्लॉग रेडी करना है ना। तो मैं कल के ब्लॉग में आपसे पूछी थी कि भाई आप लोग बताइएगा, कम्युनिटी टैब में पोस्ट करूँगी तो उसमें आप कुछ डिफरेंट टाइप का इंटरेस्टिंग सवाल कीजिएगा। और क्या मस्त आपने सवाल किया। मैं चाहती थी कि कुछ डिफरेंट टाइप का हो जिसका आंसर मैं नहीं दी हूँ अभी तक किसी भी QNA में, वैसे सवाल कीजिएगा। और आपने ऐसे ऐसे सवाल किए ना। लेकिन हाँ, एक चीज़ आप इंस्टाग्राम पे पूछ रहे थे, कम्युनिटी पोस्ट की वहाँ पे आपने नहीं पूछा ज़्यादा सवाल, लेकिन इंस्टाग्राम पे आप पूछ रहे थे, तो मैं वही नोट डाउन कर रही थी और मुझे बहुत ज़्यादा हंसी आ रहा था। मुझे मैं कंफ्यूज थी कि कौन सा सवाल पिक करूँ कौन सा नहीं करूँ, क्योंकि डिफरेंट टाइप का था। और मैं डिसाइड की थी कि मैं अपना QNA ब्लॉग थोड़ा सा इंटरेस्टिंग बनाऊंगी कि आपको देखने में भी अच्छा लगे और मुझे बनाने में भी बहुत अच्छा लगे। तो लेकिन बनाने का क्या पता, लेकिन हाँ उसको पढ़ के तो बड़ा मज़ा आया, मुझे तो इतनी हंसी आ रही है। <laughs> चलिए पहला <laughs> पहला सवाल है कि आपके यहाँ टमाटर कितने रुपए में मिलता है। ये कोई सवाल है, आपके यहाँ टमाटर कितने रुपए में मिलता है? तो मैं सब्ज़ी लेना पसंद नहीं करती, इधर मैं कई दिनों से ना सब्ज़ी लेने के लिए नहीं गई हूँ। हाँ, लेकिन आज ना वेडनेसडे है तो आज मैं ज़रूर जाऊँगी टमाटर लेने के लिए। घर में टमाटर नहीं है तो मैं कल के ब्लॉग में आपको बता दूँगी कि टमाटर कैसे कीजिए। सेकंड क्वेश्चन है कि कॉन्फिडेंस लेवल हाई कैसे रहता है आपका। तो कॉन्फिडेंस लेवल ना दो रीजन से मेरा हाई रहता है। एक, मुझे किसी चीज़ से डर नहीं लगता, पता नहीं क्यों, ना मुझे इंसान से डर लगता है, ना किसी चीज़ को खोने से डर लगता है, ना किसी के बातों से डर लगता है। हाँ, इमोशनल बहुत हूँ, जब कोई बोल देता है ना तो वो दिमाग में ना घूमता रहता है, घूमता रहता है, कई दिनों तक घूमता रहता है। कमेंट भी कुछ निगेटिव आते हैं ना तो वो भी घूमता रहता है। बस ये मेरा वीक पॉइंट है, अदरवाइज मुझे डर नहीं लगता, शायद इसीलिए कॉन्फिडेंस लेवल इतना हाई रहता है। और सेकंड इसलिए भी कि हस्बैंड का सपोर्ट मुझे पूरा रहता है ना, तो एक वाइफ को हस्बैंड का फुल सपोर्ट रहता है तो कॉन्फिडेंस लेवल तो हाई तो होना ही है। इस वजह से। और आप लोग भी मुझे बहुत सपोर्ट करते हैं, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आपकी क्वालिफिकेशन क्या है। तो मेरी जो क्वालिफिकेशन है वो ग्रेजुएशन है, लेकिन हम लोग में ना एक सब्जेक्ट मेन सब्जेक्ट होता है वो होता है मैथ्स में ली थी, तो मेरा मैथ्स ऑनर्स से ग्रेजुएशन किया हुआ है, क्योंकि मुझे मैथ्स बहुत ज़्यादा पसंद है। मैक्सिमम बच्चे मैथ्स से भागते हैं, लेकिन मुझे मैथ्स से बहुत प्यार है। मैं दिन भर मैथ्स बनाती रहती थी, दिन भर बस मैथ्स बनाना है और बहुत मज़ा आता था मैथ्स बनाने में, इसीलिए मैं ग्रेजुएशन मैथ्स ऑनर्स से की हूँ। और नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि इतनी कम उम्र की दिखती है, इसका राज क्या है? और तो आप लोग तो जानते हैं 19 अगस्त को मेरा बर्थडे है और 19 अगस्त को मैं युगग्राम में रहूँगी और फैमिली के साथ नहीं रहूँगी। और मेरे हस्बैंड ना इस चीज़ का थोड़ा सा इमोशनल ब्लैकमेल करते हैं, देख अपने बर्थडे के दिन तुम मुझे छोड़ कर के जा रही है युगग्राम। तो मैं 19 अगस्त को युगग्राम में रहूँगी और उस दिन मेरा 35 कंप्लीट कर जाएगा।
और इस चीज़ को लोग कहते भी हैं कि आपका एज पता नहीं चलता है, तो इसका मुझे ऐसा लगता है कि इसका एक राज है, एक नहीं दो राज है। <laughs> एक तो मैं फ्रूट्स बहुत खाती हूँ शुरू से ही, मैं बहुत कम एज से फ्रूट्स बहुत खाती हूँ, मैं डेली मैं समझिए दो से तीन फ्रूट्स मैं डेली खाती थी, ठीक है। और सेकंड रीज़न है खुश रहना, तो हमेशा स्माइल ले रखिए फेस में, हमेशा खुश रहिए, चाहे कितना भी बड़ा समस्या आपके आसपास हो, आप खुश रहिए, तो उससे भी फ़र्क पड़ता है, मेरा ऐसा मानना है। और ये आंसर मैं सीरियसली दे रही हूँ, फ्रूट्स खाना और एक हंसते रहना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ये सवाल मुझे उम्मीद नहीं था कि ये सवाल मुझसे पूछा जाएगा, तो देख करके थोड़ा सा अच्छा लगा, ठीक है। मुंबई के नाम से ही उनको डर लगता है, लेकिन आपके घर साइड तो बहुत ही शांत और अच्छा माहौल है, एक्टर लोग उधर नहीं रहते हैं क्या? तो एक बात मैं बताऊं, मुंबई सुन करके बहुत लोगों को मन में बहुत सारी गलत फहमी है, लेकिन मैं इतने जगह गई हूँ, इतने जगह घूमी हूँ, मैं इंडिया के बहुत सारे कोने कोने में गई हूँ, क्योंकि मैं नेशनल खेलती थी, बैडमिंटन खेलती थी, तो बहुत जगह गई। और मैं रांची झारखंड से बिलोंग करती हूँ, तो रांची में भी मैं छः साल वहाँ पे रह के पढ़ाई की, वहाँ जॉब की। और गांव से बिलोंग करती हूँ, बहुत छोटे से गांव से, कहीं भी गई ना, टोंट मतलब कि लड़की लोगों को जो कमेंट बाजी होता है, लड़की को छेड़ना, ये सब चीज़ अक्सर वहाँ होते रहता है। लेकिन जहाँ मैं यहाँ रहती हूँ, लगभग आठ साल होने वाले हैं, लेकिन यहाँ पे मैं मेरे को आज तो कोई कमेंट नहीं किया और ना ही मैं किसी को देखी कि कोई लड़का किसी लड़की को कमेंट कर रहा है, छेड़ रहा है। इस तरह का माहौल ना यहाँ पे नहीं है। यहाँ के लोग हैं ना बहुत रिस्पेक्ट की नज़र से लेडीज़ को देखते हैं और यहाँ पे छेड़खानी ये सब अंदर क्या हो रहा है किसी के साथ वो नहीं कर सकते, पर ओपन मार्केट में किसी के साथ कोई छेड़छाड़ कोई कमेंटबाजी यहाँ नहीं होती है। मैं यही चीज़ को तो ताज्जुब करती हूँ कि छोटे छोटे गाँव में होती है। हम लोग वहाँ के गांव की लड़कियाँ जब घर से बाहर निकलती है तो कोई ना कोई कमेंट उसको सुनने को मिलता ही है। मैं खुद जब से कॉलेज में गई, घर से निकलती कॉलेज मतलब घर से निकलती थी, हॉस्टल से निकलती थी, कॉलेज जाती थी, क्लास जाती थी, तो कुछ ना कुछ तो तीन चार कमेंट तो सुन के ही घर आती थी और वो मुझे ना आदत हो गया था, ऐसा लगता था ये तो होता ही है लड़कियों के साथ। लेकिन मुंबई में आठ साल से एक भी कमेंट नहीं सुनी और यहाँ पे मैं क्या कोई नहीं सुनता है यहाँ पे। यहाँ पे अगर कोई किसी को टोंट कस देना तो मुझे लगता है ना वो धुल मतलब पिट जाएगा, पूरा धो डालेंगे यहाँ के लोग, ऐसा है यहाँ का माहौल। तो यहाँ का माहौल बहुत सेफ़ है। मैं एक बजे रात को भी यहाँ आऊँगी तो भी सेफ़ महसूस करूँगी, यहाँ पे वैसा कोई दिक्कत नहीं होता है। ये ये सवाल आपने काफ़ी अच्छा किया। और नेक्स्ट है कि आदि कौन से क्लास में है? आदि अभी स्टैंडर्ड थ्री में जाएगा और वो आठ साल कंप्लीट कर लिया, ये भी मैं एज बता देती हूँ उसका। नेक्स्ट सवाल है कि अरे सवाल क्या है, ये है कि अक्सर मैं कमेंट में पढ़ते रहती हूँ कि आदि के साथ गलत होता है, आदि के साथ अनफेयर होता है, क्योंकि ब्लॉग में आप देखते हैं कि लाडो को खूब प्यार मिलता है, कोई उसको डांटता नहीं, उसको जो चाहिए उसको मिल जाता है। लेकिन आदि के साथ ऐसा नहीं होता है। रिसेंटली पार्क भी गया था तो लाडो जो चाहे वो झूला में झूली और आदि बेचारा नहीं झूल पाया, तो इसमें हमारी गलती नहीं थी। लेकिन हाँ, एक रीज़न है कि लाडो जिद करके अपना सारा बात मनवा लेती है, बहुत क्यूट है, तो हम लोग उसकी बात टाल नहीं पाते। और आदि बहुत ही शांत स्वभाव का है, जिस वजह से वो कुछ कहता भी अगर हम लोग मना कर देते तो एक बार में वो सुन लेता है बेचारा। लेकिन अनफेयर, हाँ मुझे भी लगता है कि थोड़ा उसके साथ अनफेयर होता है, तो मैं होने नहीं देती हूँ, पर इसके पापा थोड़ा सा बीच में करते, मुझे ऐसा लगता है, तो मैं उनको कहती हूँ कि थोड़ा सा आदि को भी ज़्यादा प्यार कर लीजिए, वो पापा की परी बन के घूमती है और मेरा बेटा को कोई प्यार <laughs> नहीं करता है। ये चीज़ आपने सही कही है। आप पाँच साल पह आप पाँच साल बाद अपने आप को कहाँ देखती हैं? ये सवाल बहुत टफ है इसका आंसर देना, क्योंकि मेरे प्लान तो बहुत कुछ है। देखिए अभी मैं डेढ़ साल से यूट्यूब पे हूँ, मेन मैं अपने आप को यूट्यूब के ज़रिए देखती हूँ और इंस्टाग्राम पे मैं बहुत ही सीरियसली काम करना चाहती हूँ। यूट्यूब से भी ज़्यादा सीरियसली मैं इंस्टाग्राम पे काम करना चाहती हूँ, पर कुछ आइडिया नहीं है। तो इस वजह से अभी डेढ़ साल जो भी मेरा लर्निंग पीरियड है, मैं अभी और छः महीने अपने आप को दे रही हूँ सीखने को, कि अभी मैं सीख रही हूँ, अभी मुझे कुछ नहीं आता है, अभी मैं सीख ही रही हूँ। और छः महीने के बाद मैं एक प्रोफेशनल लेवल पे यूट्यूब पे एक नए चैनल के ज़रिए मैं शुरुआत करूँगी और इंस्टाग्राम पे भी एक न्यू अकाउंट के ज़रिए प्रोफेशनल तरीके से काम करूँगी। अभी ये समझिए डेढ़ साल और आने वाले छः महीने ये मेरा लर्निंग पीरियड है। <coughs> हरास आ गया, उसके लिए सॉरी। अगला सवाल है कि आप इतनी ज़्यादा फुल एनर्जेटिक कैसे रहती हैं? देखिए अगर जो काम मेरे सामने पड़ा रहता है मुझे वो करना रहता है तो मैं कर जाती हूँ, मैं टाइम टेबल नहीं देखती हूँ कि कितना मैं दिन भर काम कर रही हूँ। कभी कभी तो रहता है कि मैं सुबह से शाम तक काम करती हूँ और एक गिलास पानी भी नहीं पीती हूँ। इस तरह से मैं अपने काम को निपटाती हूँ। मैं काम को लेकर बहुत ज़्यादा सीरियस रहती हूँ। लेकिन हाँ, अगर मौका मिलता है तो मैं आलस भी दिखाती हूँ। ऐसा नहीं कि मैं आलस कभी नहीं दिखाती हूँ। अभी बहुत सुस्त टाइम चल रहा है क्योंकि बच्चों का भी स्कूल नहीं है, कोई उतना बर्डन मैं जानबूझ करके लेना नहीं चाहती हूँ इस वजह से। लेकिन हाँ, तेरह जून से फिर वापस वही फुल्ली टाइट एकदम मेरा रूटीन शेड्यूल रहेगा। ये पीछे का जो रूटीन है ना, ये फट जाएगा और एक नया रूटीन चालू होने वाला है। तो काम रहता है तो उसको करना आ, मैं ज़रूरी समझती हूँ, उसको टालना मुझे पसंद नहीं आता है। और सबसे इम्पॉर्टेंट है ये सवाल, क्योंकि हर कोई ये जानना चाहता है, हर कोई ये जानना चाहता है। आप लोग सब जानते हैं कि मुझे लंग्स प्रॉब्लम था, लंग्स डैमेज हो गया था और लंग्स में सैकड़ों गांठें थी। सीटी स्कैन की रिपोर्ट में ये चीज़ आया था, जिस वजह से मुझे ब्रीदिंग इशू और चेस्ट पेन होता था।
और काफ़ी वीक भी महसूस करती थी, लेकिन योगा, डाइट और पंचकर्मा वगैरह करा करके मैं ठीक हो गई। अब मुझे लगभग तीन महीने से कोई हेल्थ इशू नहीं है, ना ही मैं कोई मेडिसिन खा रही हूँ और डाइट भी मैं उतना तगड़ा फॉलो नहीं करती, लेकिन हाँ मेरा डाइट में सिक्सटी परसेंट नेचुरल डाइट अभी भी है। सिक्सटी परसेंट नेचुरल डाइट मतलब कि सलाद, ड्राई फ्रूट्स, ये सब चीज़ें, जूस हो गया आपका, फल हो गया, इसको नेचुरल फूड करते हैं, यानी कि जिसको पका के नहीं खाना होता है, कच्चा खाना, उसको नेचुरल डाइट कहते हैं, इसको एल्कलाइन डाइट भी कहते हैं। तो ये जो सवाल है कि आपको जो प्रॉब्लम हुआ था और पंचकर्मा में कितना परसेंट वो ठीक हो गया पंचकर्मा जो कराई, और ये बताइए कि अगर पंचकर्मा नहीं करवाती तो सिर्फ मेडिसिन लेती तो क्या बॉडी इतनी हील हुई होती जितनी अभी हुई है। तो मैं एक बात बताऊँ, पंचकर्मा से बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है, मेडिसिन से ज़्यादा पंचकर्मा जो बॉडी डिटॉक्स कराते हैं ना वो ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। तो मैं तो योगा, डाइट, पंचकर्मा और मेडिसिन ये चारों एक साथ कर रही थी और एक प्रेशर भी साथ में ले रही थी और बहुत ही पॉजिटिव माइंड के साथ, क्योंकि हम जहाँ रहते हैं ना उसका माहौल भी पॉजिटिव होना चाहिए। तो मेरा स्ट्रेस लेवल उस समय जीरो था, क्योंकि हस्बैंड फुल सपोर्ट कर रहे थे, घर का कोई काम का बर्डन नहीं था, बच्चों को संभालने का कोई बर्डन नहीं था, हस्बैंड मुझे एकदम रिलैक्स फील कराते थे और मैं सिर्फ और सिर्फ अपने हेल्थ पे ध्यान दे रही थी। तो स्ट्रेस आउट भी रहना चाहिए, स्ट्रेस बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। अगर हम स्ट्रेस में हैं और ये सारी चीज़ें फॉलो करें ना तब भी हमारी बॉडी हील नहीं होती है। इस चीज़ को मैं मानती हूँ, क्योंकि बहुत लोग ये करते हैं पर स्ट्रेस लेते हैं, कब ठीक होगा, कब ठीक होगा। मैं कब ठीक होगा ये सोचती ही नहीं थी। मैं सोचती थी भाई लेट से सही, पाँच साल लगे ठीक होने में, दस साल लगे ठीक होने में चलेगा, लेकिन मैं हर वो चीज़ करूँगी जिससे मैं ठीक हो जाऊँ। जल्दी ठीक होने की मेरे अंदर कोई हड़बड़ी नहीं थी। और जो आपका मेन सवाल है, अगर पंचकर्मा नहीं कराती तो इतनी बॉडी हील हुई थी, नहीं हुई होती। मैं फर्स्ट टाइम जब योग्राम गई थी तो बॉडी टॉक्स वहाँ पे काफ़ी अच्छे से हुआ था। अब वो क्वालिटी नहीं आ सकती अब, क्योंकि भीड़ बढ़ गया है ना, तो क्वालिटी तो थोड़ी गिरेगी गिरेगी, तो उसमें उनका कोई गलती नहीं है, क्योंकि ज़रूरत सबको पड़ता है, तो लिमिटेड लोगों को वो क्यों ट्रीटमेंट दे। तो भीड़ बढ़ी है तो क्वालिटी थोड़ी सी तो गिरी है। तो पहली बार जब मैं गई थी तो काफ़ी अच्छी क्वालिटी थी, तीन सौ साढ़े तीन सौ लोग थे, तो बहुत अच्छी थेरेपी मिली, अब बहुत फ़ायदा हुआ। और आयुष शक्ति में मैं यहाँ पे जनवरी फरवरी को ट्रीटमेंट ली हूँ, आप जानते हैं एक महीना लगातार मैं ट्रीटमेंट ली हूँ थर्टी डेज़, तो उससे भी मेरी बॉडी काफ़ी हिल हुई। मेन सबसे ज़्यादा फर्स्ट टाइम जब गई थी और सेकंड टाइम जो आयुष शक्ति में कराई वो, और आयुष शक्ति में दिसंबर में भी फिर से एक महीने के लिए थेरेपी कराऊंगी, और अभी तो मैं ये अगस्त में योगरा में तो डिटॉक्स कराऊंगी। और ये सैटरडे को मैं आयुष शक्ति जा रही हूँ एक थेरेपी लेने के लिए, ये सैटरडे को ही जा रही हूँ, वो आप ब्लॉग में तो देखेंगे देखेंगे। तो आज का ये सारा सवाल हो गया, मैं इतना ही सवाल पिक कर रही हूँ, लेकिन फिर भी अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, लेकिन इंटरेस्टिंग होना चाहिए, कुछ हटके होना चाहिए। बच्चे पीछे हल्ला कर रहे हैं इस टाइम पे, तो मुझे उनको लंच करवाना है। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, आप लोग सब अपना ख्याल रखिएगा और आपको ये QNA ब्लॉग कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Bye bye.